कभी शर्माए मन, कभी नैन की छलके गागरिया मोरी। हमें जा से जाना पड़ेगा, पर ये समझ लो।
दोस्तों, आज हम इस स्टोरी में आपको बताएंगे कि कैसे अनारकली से लाखों दिलों पर राज करने वाली bina rai ने अपने ही पति Premnath और मधुबाला की अधूरी प्रेम कहानी का जिक्र किया था। क्या आप जानते हैं कि वो Anarkali जिसकी हर अदा के थे हजारों दीवाने, करियर के पीक पे क्यों अचानक film industry को अलविदा कर दिया था? आपको जानकर आश्चर्य होगी कि क्यों Premnath और मधुबाला का अफेयर टूट गया था। यहाँ तक कि आपको ये जानकर विश्वास नहीं होगा कि bina rai के पति अपने ही वाइफ की प्रसिद्धि से इतना डिप्रेशन में चले गए थे कि कई सालों तक अज्ञातवास में चले गए थे।
मोहब्बत ऐसी धड़कन है जो समझाई।
क्या आपको पता है कि अपनी शादी एंड पति के साथ अपने रिलेशन बनाए रखने के लिए bina rai ने क्या-क्या पापड़ बेले? तो दोस्तों, बने रहिए इस वीडियो के साथ अंत तक, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अक्षता सहाय और आप देख रहे हैं LemonChus CANDY। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दें। दोस्तों, हिंदी सिनेमा जगत में अदाकारों ने अपनी एक्टिंग से लाखों दर्शकों के दिल में अपनी जगह बनाई है। वहीं ऐसे कुछ अभिनेत्रियां रही हैं जिन्होंने कई दशकों तक लोगों के दिलों पर राज किया है। bina rai उन्हीं में से एक रही हैं। ब्लैक एंड वाइट फिल्मों के युग में जब रंग नहीं थे तो bina rai ने अपनी कला और एक्टिंग से फिल्मों में ऐसी मनोरंजन भर देती थी कि फैंस उनकी फिल्म देखने के लिए बेताब रहते थे। actress bina rai को लोग आज भी फिल्म घूंघट, ताजमहल, Anarkali जैसी कई अन्य सुपरहिट फिल्मों के लिए याद करते हैं। Anarkali फिल्म की जितनी तारीफ की जाए उतनी ही कम है। Anarkali में bina rai के किरदार ने अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया था।
को सुनाऊं दास्तां किसको।
actress bina rai की शादी अभिनेता Premnath से हुई थी। bina rai और Premnath की love story के चर्चे तो आज भी हिंदी सिनेमा जगत में होते हैं। bina rai और Premnath की मुलाकात तो काफी पहले ही हो चुकी थी, लेकिन film aurat के सेट पर दोनों कलाकार एक दूसरे के प्यार में पड़ गए थे। bina rai और Premnath ने इसके बाद शादी करने में देर नहीं लगाई। bina rai और Premnath के दो बेटे हुए जिनका नाम प्रेम किशन और कैलाश नाथ उर्फ मोंटी था।
चुप होने लगा कुछ दिल धक धक धड़के।
bina rai ने शादी के बाद सिनेमा जगत से तो दूरी बना ली थी, लेकिन उनके किस्से आज भी मशहूर हैं। bina rai ने एक समय पर किस्सा बताते हुए कहा था कि उन्होंने मधुबाला के कारण अपने पति की बहुत अच्छी देखभाल की है। दरअसल यह बात बहुत ही कम लोगों को पता है कि Premnath अपने ज़माने में मशहूर अभिनेत्री मधुबाला के प्यार में दीवाने थे। इतना ही नहीं, दोनों शादी भी करने वाले थे, लेकिन कुछ मतभेदों के कारण वह दोनों अलग हो गए। bina rai ने बताया था कि जब मधुबाला की तबीयत बिगड़ी तो उनके पति ने उन्हें कहा कि हाँ, वे प्यार में थे।
आज मिले हैं मोरे सांवरिया, आज मिले हैं मोरे।
bina rai ने एक इंटरव्यू में बताया था कि मेरे पति उनकी हालात से बहुत परेशान थे। वो इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे थे कि वह मधुबाला गंभीर रूप से बीमार है।
ने मुझ पे तरस खाकर मुझसे शादी की है, पर प्यार किसी और से करते हैं सरोज। मैं उनके प्यार के रास्ते में आ गई हूँ, मैं क्या करूँ सरोज? नहीं भाभी।
बीना ने बताया था कि उन्होंने बेशक सुखद पल साझा किए होंगे, लेकिन चीज़ें हमेशा एक जैसी नहीं रहती हैं। प्रेम कहानियाँ का अंत हमेशा सुखद नहीं होता है। हिंदी सिनेमा में अगर बात अनारकली की हो तो सबसे पहले जहन में नाम आता है मधुबाला का। लेकिन यह भी तो सच है कि अनारकली के किरदार की बात हो तो bina rai का जिक्र ज़रूर होता है, क्योंकि फिल्म मुगल आजम की रिलीज के सात साल पहले ही वो अनारकली के किरदार में छाप छोड़ चुकी थी। सिनेमा जगत में कई अभिनेत्रियां ऐसी रही हैं जिन्होंने न सिर्फ अपनी खूबसूरती और दमदार अभिनय से लोगों के दिलों पर राज किया, बल्कि अपने किरदारों से एक अमिट छाप छोड़ी है जो आज तक कायम है। इन्हीं में से एक थी bina rai, जिन्हें ताजमहल, घूंघट और अनारकली जैसी फिल्मों के लिए आज भी याद किया जाता है। तो चलिए जानते हैं कि फिल्मी दुनिया में कैसे हुई थी इनकी एंट्री।
जो बात तुझ में है तेरी तस्वीर।
अभिनेत्री bina rai ने फिल्म अनारकली से अपनी अभिनय का लोहा मनवाया था। वो भले ही उस जमाने की अभिनेत्री रही हो जब पर्दे पर सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट था, लेकिन bina rai का अभिनय हर किरदार में रंग भर देता था। bina rai की पैदाइश सन 1931 में लाहौर में हुई थी और उनकी असली नाम कृष्ण सरीन था। बंटवारे के समय bina rai का परिवार कानपुर में बस गया। वहीं bina rai ने लखनऊ में आकर आईटी कॉलेज में दाखिला लिया और यहीं से उनके मन में अभिनय का नींव पड़ा। bina rai अपने कॉलेज के नाटकों के मंच में आदि में भाग लिया करती थी और अखबारों में टैलेंट कंटेस्टेंट का विज्ञापन देखने के बाद उन्होंने फिल्मों में जाने का मन बना लिया।
जान वफा आ जान वफा,
हालाँकि इस बारे में उनके परिवार और घर वाले को नहीं पता था। बताया जाता है कि bina rai अपने घर वालों के सामने मुंबई जाने की जिद पर अड़ गई और आखिरकार उनकी यह जिद मान ली गई। इसके बाद उन्होंने कंटेस्टेंट के लिए आवेदन किया और बतौर अभिनेत्री bina rai की पहली फ़िल्म किशोर साहू की काली घटा थी। कहा जाता है कि कृष्ण सरीन को bina rai नाम देने वाले निर्देशक किशोर साहू ही थे। उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज़ हुई यह फ़िल्म तो कुछ खास कमाल नहीं कर पाई, लेकिन bina rai की खूबसूरती ने अपना जादू बिखेर दिया और निर्माता उन्हें अपनी फ़िल्मों में लेने के लिए बेताब हो गए। फिर फ़िल्म Anarkali से उन्हें खूब लोकप्रियता मिली। इसके बाद फ़िल्म मुगल आज़म में भी Anarkali के किरदार के लिए bina rai को अप्रोच करने की बात चली, हालाँकि बात नहीं बन पाई। अपने पंद्रह साल के करियर में bina rai ने कुल 19 फ़िल्में की थी।
दिल का करार देखो प्यार हो गया देखो प्यार हो गया।
और फ़िल्म घूंघट के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिला। bina rai ने अभिनेता Premnath से शादी की थी और घर गृहस्थी में रम गई। उनके दो बेटे प्रेम किशन और कैलाश नाथ हैं। 6 दिसंबर साल 2009 में bina rai ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। एक्ट्रेस जिसने पूरी ज़िंदगी अपनी शर्तों पर जी, वो थी bina rai. निहायत ही खूबसूरत और गजब की कलाकारा bina Rai हिंदुस्तान सिनेमा की उन चंद महिलाओं में शामिल रहीं जो हर काम अपनी मर्ज़ी से करती थी। ना कभी किसी के दबाव में काम किया और ना कभी ज़माने की फ़िक्र की। 1940 और 1945 के दौर का भारत जब लड़कियों का फ़िल्मों में काम करना बहुत बुरा माना जाता था, उस ज़माने में फ़िल्मों में आने के लिए bina rai अपने घर वालों के खिलाफ ही भूख हड़ताल पर बैठ गई थी। पहली फ़िल्म उन्नीस सौ इक्यावन में आई और यह स्टार बन गई।
खिले बेल आरे दिन है प्यारे प्यारे मौसुश मौसेरी तू मेरा।
नई फ़िल्मों के ऑफर्स की लाइन लगी थी, लेकिन तब बीना ने सबको चौंकाया और शादी का फैसला ले लिया। जिस दिन पहली फ़िल्म रिलीज़ हुई थी, उसी दिन इन्होंने एक्टर Premnath से सगाई कर ली। क्लासिक love story Anarkali में ये Anarkali बनी थी। इस दौर में ये हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस थी। 1950-60 के दशक में ही इन्हें एक फ़िल्म के डेढ़ लाख रुपए तक मिलते थे, लेकिन यह अपने करियर के बुलंदियों पर जब पहुँची तो परिवार और बच्चों के लिए बॉलीवुड छोड़ दिया। पाँच किस्सों में हमने bina rai की पूरी पर्सनालिटी और स्टारडम को समेटने की कोशिश की है। इन्हें पाँच किस्से में जानिए bina rai की पूरी कहानियाँ।
bina rai का असली नाम कृष्ण सरीन था। उनका जन्म 13 जुलाई 1961 को लाहौर, पंजाब, ब्रिटिश इंडिया में हुआ था। सांप्रदायिक हिंसा बढ़ने के इनका पंजाबी परिवार लाहौर छोड़कर कानपुर, उत्तर प्रदेश आकर बस गया। एक बार उन्हें बॉम्बे में होने वाली एक टैलेंट कॉन्टेस्ट के बारे में पता चला। जीतने वाले को पच्चीस हजार रुपए नगद और उस जमाने में नामी फिल्म मेकर किशोर साहू के साथ फिल्म में हीरोइन बनने का मौका दिया जाने वाला था। जैसे ही बीना ने अपने घर वालों को बॉम्बे जाने की बात कही तो वो खूब गुस्सा हुए। हर कोई उनके फिल्मों से जुड़ने और टैलेंट हंट कॉन्टेस्ट में जाने के खिलाफ था। जब घर वाले ने साफ इनकार कर दिया तो गुस्से में बीना भूख हड़ताल पर बैठ गई। आखिरकार घर वाले मान गए और वो, वो बॉम्बे चली गई। यहाँ बीना ने कॉन्टेस्ट में जीत हासिल कर पच्चीस हजार का इनाम और किशोर साहू की फिल्म काली घटा में काम करने का मौका जीता।
है निगाहों का चले आ चले।
bina rai को हमेशा से ही अपने जन्म की तारीख से खासा लगाव था। इन्होंने अपनी जिंदगी के चंद बड़े फैसले इसी दिन लिए। फिल्मों में आते ही bina rai को Premnath से प्यार हो गया। पहले ही फिल्म हिट हो गई और इनको कई फिल्मों की ऑफर मिलने लगे, लेकिन इसी समय Premnath से शादी करने का मन बना चुकी थी। दोनों की मुलाकात film aurat के सेट पर हुई थी, जो बीना की पहली फिल्म काली घटा रिलीज होने के पहले की बात थी। एक फिल्म रिलीज हो, हो चुकी थी और कई फिल्म रिलीज होने वाली थी, लेकिन इन सबसे ऊपर बीना ने शादी और प्यार को तवज्जो दी। Premnath और उस जमाने की सबसे मशहूर actress मधुबाला एक दूसरे से प्यार करते थे। दोनों शादी भी करने चाहते थे, लेकिन धर्म अलग होने के कारण दोनों के परिवार इसके खिलाफ रहे। एक दूसरे से प्यार करने वाले और शादी के सपने देखने वाले प्रेम मधुबाला समाज और परिवार के लिए बिछड़े जरूर, लेकिन कभी अपनी मोहब्बत दफन नहीं कर सके। जैसे ही मधुबाला को प्रेम और बीना की शादी की खबर मिली तो उनकी तबीयत बिगड़ गई। 2 सितंबर उन्नीस सौ बावन को दोनों की शादी के दिन मधुबाला की तबीयत इतनी बिगड़ गई थी कि Premnath खुद परेशान थे।
भानु को दोष क्यों देते हो? प्यार मैंने किया है। अगर प्यार की कोई सजा है तो मुझे दो।
बीना इन सभी बातों से वाकिफ थी और Premnath की भावनाओं की कद्र करती थी। ये बात खुद बीना ने उन्नीस सौ छियानवे में सिने प्लॉट को दिए हुए एक इंटरव्यू में कही थी। करियर की शुरुआत में ही bina rai को कई बड़े फिल्म मेकर अपनी फिल्मों का हिस्सा बनाना चाहते थे, लेकिन बीना मर्जी की मालकिन थी। उन्हें 1955 में रिलीज हुई देवदास का ऑफर मिला था, लेकिन उन्होंने ये फिल्म करने से इनकार कर दिया। यह फिल्म उन्हें दिलीप कुमार के साथ मिली थी। वहीं इनकी ठुकराई हुई फिल्मों की लिस्ट उन्नीस की नागिन भी शामिल है। यह दोनों ही फ़िल्म वैजयंती माला के पास गई, जिनमें वो स्टार बन गई। मुगल आज़म में भी इन्हें ही दिलीप कुमार के साथ Anarkali का रोल दिया जाना था, लेकिन इन्होंने इसका भी प्रस्ताव ठुकरा दिया। मुगल आज़म हिंदी सिनेमा के इतिहास की सबसे बेहतरीन फ़िल्मों में से एक है। शादी के बाद जब Premnath ने प्रोडक्शन कंपनी पीएन फिल्म शुरू की तो उन्होंने अपनी बैनर की फ़िल्मों में पत्नी बीना को हीरोइन बनाया और खुद हीरो बने। दोनों की film aurat पहले ही फ्लॉप हो चुकी थी। इसके बाद शगुफा, गोलकुंडा का कैदी और समुंदर जैसी फ़िल्में भी फ्लॉप हो गई। ऐसा लगातार होने लगा तो बीना ने Premnath के साथ काम करने से तौबा कर लिया। वहीं अशोक कुमार के साथ शोले, सरदार, तलाश, बंदी, दादी माँ, भारत भूषण के साथ मेरा सलाम, एक्टर अजीत के साथ मरीन ड्राइव, देव आनंद और दिलीप कुमार के साथ इंसानियत जैसी हिट फ़िल्में दी।
ये ज़िंदगी उसी की है जो किसी का हो।
शादी के दो साल बाद उन्नीस सौ तिरपन में bina rai ने फ़िल्मों से दूरी बना ली, लेकिन इसका कारण Premnath नहीं थे। bina rai की गिनती उस जमाने के टॉप और हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस में से एक में होता था। उस जमाने में उन्हें एक दशमलव पाँच लाख रुपए दिए जाते थे। bina rai ने सिनेप्लॉट को दिए हुए इंटरव्यू में बताया कि Premnath ने ना तो कभी उन पर फ़िल्म छोड़ने का दबाव बनाया, ना ही उन्हें किसी बात से रोका। फ़िल्म छोड़ने का उनका अपना फैसला था। बच्चे होने के बाद घर की ज़िम्मेदारी, घर की देखभाल के साथ फ़िल्मों के बीच बैलेंस बनाना उनके लिए बेहद मुश्किल हो रहा था। उन्होंने Premnath से कहा कि दोनों में से किसी को तो घर पर रहना होगा। उस समय Premnath का करियर बुलंदियों पर था, लेकिन बीना के पास काम कम था। ऐसे में उन्होंने अपनी मर्ज़ी से फ़िल्मों में दूरी बना ली। वल्लाह क्या बात है, इनकी करियर की आखिरी फ़िल्म रही। हालाँकि फ़िल्में छोड़ने के बाद भी इनकी फ़िल्म रिलीज़ होती रही। कुछ सालों बाद bina rai फ़िल्मों में वापसी करना चाहती थी, लेकिन बढ़ती उम्र के साथ उन्हें मन मर्ज़ी के रोल मिलना बंद हो गए। हेलन की ज़िंदगी कई बुरे हादसों के नाम रही। तीन साल की उम्र में पिता को खोया, देश से निकाला गया तो इन्होंने बर्मा से भारत तक कई किलोमीटर तक पैदल सफ़र किया। इस सफ़र में चलते चलते माँ का गर्भपात हो गया, भाई गुजर गया और खुद का शरीर कंकाल बन गया। तेरह साल की उम्र में जिम्मेदारियों से बचपन छीन गया। कभी सत्ताईस साल बड़े आदमी से शादी की तो कभी दूसरी पत्नी बनकर इन्हें सालों तक परिवार के प्यार से महरूम रहना पड़ा।
आज तो मेरी किस्मत के खरीद।
हिंदी सिनेमा के इतिहास में देव आनंद पहले एक्टर थे जिनकी लड़कियों में सबसे ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग थी। कम ही लोग जानते हैं कि फ़िल्मों में आने से पहले देवानंद ब्रिटिश सरकार के मुलाजिम हुआ करते थे। फ़िल्म स्टार बनने की चाह में अंग्रेज़ों की नौकरी छोड़ी और सिनेमा का स्ट्रगल शुरू किया। अपने दौर की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस सुरैया से अफेयर था। यह ये प्यार इतना गहरा था कि जब घर वाले इनके रिश्ते के खिलाफ हुए तो सुरैया ने ताउम्र शादी नहीं की। हालाँकि देव आनंद ने अपनी को एक्ट्रेस कल्पना कार्तिक से शादी की थी, वो भी फ़िल्म के सेट पर ही, फिर अलगाव भी हुआ। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी यह स्टोरी? उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएँ और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। अब अपने दोस्त और होस्ट को दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए नमस्कार।